Hello my dear students, quality education Moga में आपका स्वागत है। मैं आपकी हिंदी की वीना मैम। आज हम करेंगे संधि और समास की परिभाषा और उसके भेद।
हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, बच्चे आज हम करेंगे संधि, ठीक है। संधि किसे कहते हैं? तो देखो बच्चे, संधि किसे कहते हैं? वर्णों के मेल से होने वाले विकार को संधि कहते हैं। इसका अर्थ क्या हुआ बच्चे? जब दो वर्ण आपस में मिलते हैं, उनसे जो नया शब्द बनता है ना, जो विकार उत्पन्न होता है, उसे हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। उदाहरण देखो बच्चे इसकी, जैसे मुखिया प्लस अध्यापक, जब ये दोनों मिलेंगे तो कौन सा नया शब्द बनेगा? मुखिया अध्यापक। इसी तरह देखो विद्या प्लस आल्या, दोनों मिलकर क्या बना? विद्यालय। नी प्लस जल, निर्जल। समझ आया बच्चे? आगे देखो बेटा, संधि के भेद। संधि कितने प्रकार की होती है? वर्णों के मेल से होने वाले विकार के आधार पर संधि तीन प्रकार की होती है, ठीक है। कौन कौन से तीन प्रकार होती है? देखो, फर्स्ट हो गई स्वर संधि, ठीक है, दूसरे नंबर पर होगी हमारी व्यंजन संधि, तीसरे पर क्या है? विसर्ग संधि। अब देखते हैं बेटा स्वर संधि क्या होती है। दो स्वरों की निकटता के कारण, मतलब जब दो स्वर आपस में मिलते हैं, निकट आते हैं, उनके, उनसे उत्पन्न विकार को, मतलब उनसे जो नया शब्द बनता है, विकार उत्पन्न होता है, उसे हम क्या कहते हैं? स्वर संधि कहते हैं। स्वर संधि के अंत में बचे और दूसरे शब्द के आरंभ में क्या आता है? स्वर आता है। स्वर आपको पता है ना कौन से हैं? आ, ई, उ, ऐसे स्वर होते हैं, ठीक है। जैसे दे प्लस आल्या, इनके मिलने से क्या बना? देवालया। नदी प्लस ईश, नदीश। ओके, आगे देखो बेटा, हमारी दूसरे नंबर पर संधि कौन सी थी? व्यंजन संधि। अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं। व्यंजन के सामने स्वर या व्यंजन आने पर, जब व्यंजन के सामने, व्यंजन कौन से होते हैं बच्चे? क, ख, ग, ठीक है, ये वाले सारे क्या होते हैं? व्यंजन। जब इनके सामने स्वर या व्यंजन आता है, उससे जो विकार उत्पन्न होता है, मतलब जो नया शब्द बनता है या उसमें कोई परिवर्तन आता है, परिवर्तन होता है, बदलाव, तो उसे हम क्या कहते हैं? व्यंजन संधि। व्यंजन के सामने स्वर या व्यंजन आने पर जो विकार या परिवर्तन होता है, उसे हम क्या कहते हैं? व्यंजन संधि। जैसे बच्चे जगत प्लस नाथ, इन दोनों से क्या बना? जगन्नाथ। आगे देखो बेटा, दिक प्लस अंत, इन दोनों के मिलने से क्या बना? दिगंत।
आगे बेटा हमारी विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आ जाने पर, ठीक है, जब विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आता है, उससे जो विकार उत्पन्न होता है, जो नया शब्द बनता है, उसे हम क्या कहते हैं? विसर्ग संधि। देखो बेटा, विसर्ग का ओ हो जाना ये कैसे होता है? विसर्ग से पूर्व यदि अ हो, उसके बाद भी अ, या किसी वर्ग के तीसरे, चौथे, पांचवें वर्ण या य, र, ल, व में से कोई हो तो विसर्ग का ओ हो जाता है, ठीक है। इससे क्या बन जाता है? ओ। जैसे अध प्लस क्या बना बच्चे? अधोगति। सर प्लस ज सरोज, मन प्लस विज्ञान मनोविज्ञान। आगे देखो बच्चे, नेक्स्ट है हमारा विसर्ग का र हो जाना। विसर्ग से पूर्व अ आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर हो और बाद में भी कोई स्वर या वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य, र, ल, व, ह में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग का क्या हो जाता है? र हो जाता है। इसमें अ होता था, इसमें र होता है। जैसे निर प्लस धन निर्धन, दुर प्लस प्रयोग दुरुपयोग, दुर प्लस आचार दुराचार। समझ आया बेटा संधि क्या होती है? Very good. आगे देखो बेटा, अब हम करेंगे समास, ठीक है। समास किसे कहते हैं? आपस में संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक समास शब्दों के मेल से उत्पन्न विकार को समास कहते हैं। बच्चे, जब दो या दो से अधिक समास शब्द आपस में संबंध रखते हैं, आपस में मिलते हैं, तो उनसे जो विकार उत्पन्न होता है, जो नया शब्द बनता है, उसे हम क्या कहते हैं? समास। जैसे राजमहल, राजमहल का क्या हो गया? राजा का महल। इससे नया शब्द बना ना, राजा का महल। इसी तरह देखो रसोई घर, रसोई घर से क्या बना? रसोई के लिए घर। पीताम्बर किसे कहते हैं? पीले हैं वस्त्र जिसके, अर्थात पीले वस्त्र कौन पहनते हैं? भगवान विष्णु जी। ओके, आगे देखो बेटा, समास के भेद। समास कितनी तरह के होते हैं? चार तरह के, ठीक है। फर्स्ट है अव्ययी भाव समास, सेकंड है तत्पुरुष समास, थर्ड है द्वंद्व समास और फोर्थ है बहुव्रीहि समास।
चलो देखते हैं बच्चे, फर्स्ट नंबर पे पहले अव्ययी भाव समास किसे कहते हैं? जिस समस्त पद में पूर्व पद अव्यय हो, मतलब अविकार हो, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? अव्ययी भाव समास। जैसे समस्त पद क्या हो गया हमारा? प्रतिदिन। तो अगर हम इसका विग्रह कर देंगे, मतलब इसको अलग अलग कर देंगे, तो क्या होगा? दिन दिन। तो ये क्या बन गया? अव्ययीभाव समास। इसी तरह बच्चे यथाशक्ति, ये क्या है? समस्त पद है, मतलब जुड़ा हुआ है। यदि इसका विग्रह कर दिया, अलग कर दिया इसको, तो क्या बना? शक्ति के अनुसार। आगे देखो बेटा, आगे हमारा तत्पुरुष समास। अब देखते हैं कि तत्पुरुष समास किसे कहते हैं। जिस समास में उत्तर पद प्रधान होता है, उत्तर पद होता है बच्चे बाद वाला, ठीक है, तथा पूर्व पूर्व होता है पहले वाला पद विशेषण के समान होता है। पहला प्रधान हो गया, ठीक है, पूर्व वाला पद क्या हो गया? विशेषण के समान, और उसे क्या कहते हैं हम? तत्पुरुष समास। जिस समास में उत्तर मतलब बाद वाला पद प्रधान होता है और पहले वाला विशेषण के समान होता है, उसे हम बच्चे क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास। एग्जाम्पल देखो इसके उदाहरण, ग्राम को गया हुआ, मतलब इसमें विग्रह किया हुआ है, ये अलग अलग है, तो इसका समस्त पद क्या बन गया? ग्राम गत। इसी तरह देखो, कष्ट को भोगने वाला क्या हो गया? कष्ट भोगी। माखन को चुराने वाला माखन चोर। स्वर्ग को गया, जो स्वर्ग को जाते हैं उसे क्या कहती है? स्वर्ग गत। आगे देखो बच्चे, तीसरे नंबर पे है हमारा द्वंद्व समास। इस समास में समस्त पद के दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं, ठीक है। समस्त पद के मतलब दोनों पद क्या हो गए? प्रधान। जैसे माता माता पिता, तो इससे क्या बना? माता और पिता, ये दोनों क्या है? प्रधान। अन्न जल से क्या बना? अन्न और जल। समझ आया बेटे? ओके। आगे देखो, बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं? इस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता, ठीक है। द्वंद्व समास में तो प्रधान होता है, लेकिन इसमें कोई नहीं होता। समस्त पद अपने पदों के शाब्दिक अर्थ को छोड़कर किसी और की विशेषता बताता है, ठीक है। मतलब जो शब्द उनसे बनता है उसकी विशेषता नहीं बताता, मतलब किसी और की बताता है। जैसे पीताम्बर, पीताम्बर किसकी विशेषता बता रहा है? श्री कृष्ण जी की, ठीक है। पीले हैं वस्त्र जिसके, पीताम्बर उसे कहते हैं जिसके वस्त्र पीले हों, अर्थात श्री कृष्ण। अब नीलकंठ किसका होता है? भगवान शिव का है ना। नीला है कंठ जिसका, अर्थात किसके बारे में ये बता रहे हैं? भगवान शिव के बारे में। ओके, समझ आया बेटा समास क्या होता है? वेरी गुड, thanks बेटा।